पस्चम बंगाल में ममता सरकार ने एक पत्र जारी कर 70% से ज्यादा मुस्लिम छात्रों वाले स्कूलों में मिड डे मिल डाइनिंग हॉल बनाने का आदेश दिया है। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दिलीब घोश ने गुरुवार को ट्वीट कर ममता सरकार के इस आदेश को बच्चों के साथ भेद भाव बताया। मुख्यमंती ममता बनार जी ने सप्पाइदी की आदेश का घलत मतलब निकाला गया। ममता ने कहा यह डाइनिंग रूम सभी के लिए है सरकार के आदेश अनुसार। इस नियम को लागू करने के लिए राज्य द्वारा संचालित सभी स्कूलों से छात्रों का डेटा भी मांगा है। यही नियम भी है जिसका हम पालन कर रहे हैं। यह एक तक्नीकी मसला है इस से ज्यादा कुछ नहीं। यह डाइनिंग रूम सभी के लिए है। हिंदू मुसलिम का भेदभाव करती आ रही है। स्कूलों में यदि नभी दिवस मनाया जाए तो उन्हें कोई एतराज नहीं होता। लेकिन स्वरस्वती पूजा करने पर वे हिंदू बच्चों पर भी हमला कर देती हैं। यदि हम बचपन से ही बच्चों को भेदभाव क करना सिखाएंगे तो उनका भविश्य कितना खराब होगा सोच भी नहीं सकते। बंगाल के आलपसंख्यक मामले और मदरसा शिक्षा विभाग ने आदेश को लागू करने के लिए कवायद तेज कर दी है। विभागों ने उन सभी सरकारी स्कूलों लिस्ट मांगी है जहा मुसलिम चात्रों की संख्या सतर प्रतिशत से ज्यादा है। इसके लिए 28 जून तक का समय दिया गया।